अयूब की पुस्तक अध्याए पाँच पुकार कर देख, क्या कोई है जो तुझे उत्तर देगा, और पवित्रों में से तू किसकी ओर फिरेगा, क्योंकि मूड तो खेट करते करते नाश हो जाते है, और भोला जलते जलते मर मिटता है, मैंने मूड को जड़ पकड़ते देखा है, परंतु अचानक मैंने उसके वास्थान को दिखा रहा, उसके लड़के बाले उद्धार से दूर है, और वे फाटक में पीस जाते हैं, और कोई नहीं जो उन्हें छुड़ाए, उसके खेट की उपज भूके लोग खा लेते हैं, कि धन के लिए फंदा लगाता है, क्योंकि विपत्ती धूल से उत्पन्न नहीं होती, और नकष्ट भूमी में से उखता है, परंतु जैसे चिनगारिया उपर ही उपर को उड़ जाते हैं, वैसे ही मनुष्य कष्ट ही भूगने के लिए उत्पन्न हुआ है, परंतु मैं तो परमेश्वर ही को खोचता रहूँगा, और अपना मुकर्दमा परमेश्वर पर छोड़ दूँगा, वह तो ऐसे काम करता है, जिनकी थाह नहीं लगती, और इतने आश्चरे कर्म करता है, जो गिने नहीं जाते, वही पुथ्वी के उपर वर्षा करता, और खेतों पर जल बरसाता है, इसी रीती वह नम्रों लोगों को उचे स्थान पर बिठाता है, और शोक का पहरावा पहने हुए लोग उचे पर पहुचकर पचते हैं, वह तो धुरतों लोगों की कलपनाएं व्यर्थ कर देता है, और उनके हाथों से कुछ भी बन नहीं पड़ता, वह दिन को अंधेरा चा जाता है, और दिन दूपर ही में वे रात की नाई टटोलते फिरते हैं, परंतु वह दरिद्रों को उनके वचन रुपी तलवार से और बलवानों के हाथ से बचाता है, इसलिए कंगालों को आशा होती है, और कुटिल मनुषों का मुह बंद हो जाता है देख क्या ही धन्य है वह मनुष्य जिसको परमिश्वर ताड़ना देता है, इसलिए तू सरोशक्तिमान की ताड़ना को तुछ मत जान, क्योंकि वही गायल करता और वही पट्टी भी बानता है, वही मारता है और वही अपने हाथों से चंगा भी करता है, वह तुझे छव वह अकाल में वह तुझे मृत्यु से और युद्ध में तलवार की धार से बचा लेगा, तू वचन रुपी कोड़े से बचा रहेगा, और जब विनाश आये तब भी तुझे भय न होगा, तू उजाड और अकाल के दिनों में हस्मूख रहेगा, और तुझे बनेले जन्त तू उसे डर न लगेगा, बरन मैदान के पत्थर भी तुझे से वाचा बांधे रहेंगे, और वनपशु तुझे से मेल रखेंगे, और तुझे निश्चे होगा कि तेरा डेरा कुशल से है, और जब तू अपने निवास में देखे, तब कोई वस्तु खोई न होगी, पुलियों का ढेर समय पर खलिहान में रखा जाता है, वैसे ही तू पूरी अवस्ता का होकर कबरों को पहुचेंगा, देख, हमने खूज-खूज कर ऐसा ही पाया है, इसे तू सुन और अपने लाख के लिए ध्यान में रख,